ये कल यानि की 4 जून को तैह हो जाएगा लोकसभा चुनाओं के सबसे आखरी पड़ाओं में कल होनी है मतगणना जिसकी तैयारी हर पार्टी कर रही है बीजेपी ने भी इसे लेकर अपनी विशेश तैयारी की है खबर तो ये भी है कि कल नतीजों के बाद अगर बीजेपी की जीत हुई तो प्रधानमंत्री मोदी दिल्ली में एक भव्य रोट्शो कर सकते हैं इसे पर दिखाते हैं आपको ये रिपॉर्ट बस कुछ पल का इंतजार जब सबसे बड़े लोक तंत्र का जनाधार देश के सामने होगा 76 दिन की चुनावी प्रक्रिया के बाद देश को मिलने जा रहा है देश का प्रधान जिसके कंधे पर 140 करोड जनता की बागडोर होगी और इसी कमान के लिए सियासी घमासान मचा है यूपी के कोने कोने में नरंद्र मोधी को फिर से प्रधान मंतरी बनाने के लिए हवन पूजन हो रहा है और पीए मोधी के लिए जीत की फ्रार्थना की जा रही है मतगरना से पहले दिल्ली में राजनेतिक हलचल बहुत तेज हो गई है बीजेपी अध्यक्ष जेपी नटा के घर बड़ी बैठक हुई जिसमें केंद्रिये ग्रिह मंत्री अमितर शाह भी मौजूद रहे इस बीच सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर ये भी है कि चुनावी नतीजों के बाद की बड़ी तैयारी हो रही है जीत हुई तो मोदी भव्य रोड शो करेंगे पीम आवाज से बीजेपी ओफिस तक रोड शो होगा लाखो लोग इस रोड शो में आ सकते हैं पीम मोदी का अभिनंदन हो सकता है बीजेपी का तावा है कि चुनावी परड़ाम उनके पक्ष में आने वाला है और फिर से नरंद्र मोदी देश के प्रधान मंत्री बनने वाले हैं ये पूरा भारत मिलकर ये शश्वी प्रधान मंत्री मोदी जी को अपने इस नए भारत के शिल्पकार को जिता रहा है हर मा, हर बहन, हर लाभारती, हर वो गरीब तपका, हर वो रोजगार तपका जो रोजगार पाया है और वो बेरोजगार तपका जिनको विश्वास है कि अब हमको नया रोजगार मिलेगा मेरे विश्व के प्रधान मंत्री, विश्व के सबसे बड़े नेता देंगे तो यह काय थी हासिक वोटिंग होगी क्योंकि पूरे विश्व की नजर आए कि पहली बार विश्व में एक ऐसा चुना हो रहा है कि 26 दल एक अकेले व्यक्ति को रोखने के लिए विश्व के सबसे बड़े नेता को रोखने के लिए आए दूसरा है कि 14 के पहले देश के अंदर बम फटते थे और सुरचित लोग महसुस करते थे स्री नगर चौक से लेकर संसद भवन ताज होटल संगट मोचन हनुमान मंदिर कासी में कोर्ट में कचरी हर जगां बम फटते थे आदरिन मोदी जी के आने के बाद कोई बम नहीं पट यशो भूमी और करतब्य पत्थ जैसी जगहों को लेकर बीजेपी के नेता फीडबैक ले रहे हैं और मोदी सरकार के शपत ग्रहन के बाद बड़े जश्न की तयारी के लिए इन लोकेशन को देखा गया है हलाकि फाइनल लोकेशन पर अभी मोहर लगनी बाकी है वोटिंग शुरू होने में महस कुछ घंटे का वक्त रहे गया है और उससे पहले एक्जिट पोल और ईवियम को लेकर वार पलट वार शुरू हो चुका है एक तरफ कॉंग्रेस है एक्जिट पोल को नकार कर रही है तो दूसरी तरफ ईवियम पर अभी से सवाल भी खड़े कर रही है दिगवेजे सिंग ने ईवियम पर सवाल खड़े करते हुए कहा कि अगर बीजेपी 300 पार जाती है तो इसके पीछे जनता का वोट नहीं बलकि ईवियम का वोट होगा वहीं बीजेपी ने दिगवेजे सिंग को जवाब दे दिया कि खिस्यानी बिल्ली खंबा लोचे एकजिट पोल के संभावित नतीजे एकजिट पोल में एंडिये को बंपर नंबर इंडिया कटवन्धन की धढ़कने बढ़ा चुका है इसका नाम एकजिट पोल नहीं है इसका नाम मोधी मीडिया पोल है ये मोधी जी का पोल है फैंटेजी पोल है उनका थे शिद्धू मुसर वाला का सौंग सुना आपने 295 जाहूल गांधी ने पहले दावा किया इंडिया गटवन्धन को 295 सीटे मिल रही है लेकिन वो अब EVM पर शिफ हो चुका है है हमारा एकजिट पोल ये कहता है कि सबसे जादा सीटें इंडिया गटवन्धन उत्तरपेदेस में जीतेगा ताका वोट अगर पड़ा है तो इनको बहुंबत नहीं मिल रहा है और जो कॉंग्रेस पार्टी ने 295 का फिगर दिया है वो सही है और उसके बाद यदि 300 पार है लेकिन जो संभावनाएं बनी है उनकी वज़े से गटवन्धन में हड़कम पमचा है यही वज़े है कि सोनिया गांधी ने नतीजों का इंतजार करने को कहा है सर्वे करने वाली ज़्यादा तर एजेंसियों ने इंडिये को बहुमत के आसार जबाएं यानी एगजिट पोल लगातार तीसरी बार मोधी सरकार के बनने का इशारा कर रहे हैं लेकिन अगलेश यादब के साथ कॉंग्रस के नेता एवी एम पर सवाल उठा रहे हैं और गटवंधन की सीटे ज़्यादा आने का दावा कर रहे हैं हमारा एगजिट पोल यह कहता है कि सबसे ज़्यादा सीटे इंडिया गटवंधन उस्तपरेस में जीतेगा और उसके बाद जिन अधिकारियों ने उसमें पैसे बाटते हुए इनके कारकरताओं को पकड़ा और एफाइयार हुई और उसके बाद इन्होंने जूटी सिकायत करके भारत निर्वाचन आयोक दिल्ली में और उन अधिकारियों के खिलाप कारवाई करवाई एकजेट पोल की तस्वीर में एंडिये की बल्ले बल्ले हो रही है और यही वज़े है कि बीजेपी का एक-एक नेता विपक्षी गटवंधन को घेडने में जुट गया है साथी परणाम से पहले इवियम पर मचे घमासान की आलोचना हो रही है जनता का वोट अगर पड़ा है तो इनको बहुमत नहीं मिल रहा है और जो कॉंग्रेस पार्टी ने 295 का फिगर दिया है वो सही है और उसके बाद यदि 300 पार तो वो जनता का वोट नहीं है वो EVM मशीन का वोट है विपक्ष का EVM रात पहली बार नहीं बलकि तमाम चुनाव में जब BJP की जीत होती है तो ठीकरा EVM पर फूटता है ऐसे में एक बार फिर EVM को जिम्मेदार ठहराने की तयारी से पहले फाइनल परिणाम का इंतजार तो जरूर ही कर लेना चाहिए विपक्ष के नेता एक्जिट पोल को गलत बता रहे हैं और 4 जून को इंडिया गडबंदन की सरकार बनाने का दावा कर रहे हैं लेकिन इन सब के बीच प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अपने अगले कारेकाल की तयारी शुरू कर चुके हैं मोदी अगले 100 दिनों का रोड मैप तयार कर रहे हैं जिसमें बड़े और चौकाने वाले फैसले भी वो लेने वाले हैं इसी पर आपको ये रेपॉर्ट दिखाते हैं क्या सच में 400 पार कनारा पूरा होने वाला है हिंदुस्तान ने मन बना लिया है कि इस बार एंडी एट 400 पार करने वाला है उत्तर दक्षिन पूरा पस्षिम जहां कहें भी आप जाएंगे तो आपको एक ही नारा सुनाई देगा एक ही स्वर्व आपको सुनाई देगा आम जन्मानस के मन में एक ही संकल्प दिखाई देगा और वा है कि फिर एक बार मोदी सरकार अपकी बार 400 पार क्या सच में राहूल को 40 और अखिलेश को सिर्फ 4 सीट मिलने वाली है राहूल बाबा आपकी पार्टी को 40 भी पार करना नहीं है और अखिलेश बाबो कितना भी आपके प्रती सहानुबूती से में बात करो आपका 4 भी पार्ड नहीं होना है यूँकि एग्जिट पोल के बाद इप्रदान मंत्री तीसरे कारेकाल की त्यारी शुरू कर चुके हैं अगले 100 दिनके एजेंडे पर मंधन कर चुके हैं अगले 100 दिन के लिए खाका त्यार हो चुका है अगले 100 दिनों में कठिन फैसले लिये जाएंगे सरकार की प्रात्मिक्ता की रूपरे खा त्यार हो चुकी है जो नंबर मोदी सरकार ने चुनाओ से पहले दियے थे करीब करीब वही नंबर एक्जिट पौल में भी सामने आ रहे हैं ऐसे में जहां पिमोदी अगले सौद्रूय का खाका त्यार कर रहे हैं तो वहीं इंडिया गटबंदन एक दिन पहले ही चार जून को लेकार बैठक कर चुका है। कॉंग्रेस और इंडिया गटबंदन के नेता 295 सीट का दावा कर रहे हैं तो बीजेपी के नेता एक पार फिर मोधी सरकार और 400 पार का भरूसा दे रहे हैं। हम सबकी पार्टी भारतीय जन्ता पार्टी को 370 से जादा सीटे देंगे और इंडिया चार सो पार करेगी। इस विश्वास के साथ मैं भारत के इस लोक तरतर के चुनाओं में भाग लेने वाले सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। पार्टी जन्ता पार्टी सीटे पलट जाएंगी और इंडिया गडवन्दन पीडिया की डड़नी सबस्यादा सीटे जीतेगी। एक तरह विपक्ष एकजिट पोल के आगड़ों में उलजा है तो वहीं माना जा रहा है कि देश की राजनिती में चार जून के बाद कुछ बड़ा होने वाला है। क्योंकि पीएम मोदी ने दो दिन पहले ही इसके संकेत दे दिये थे। चार जून के बाद अगले छे महने में देश में बहुत बड़ा राजनिती बूचाल आने वाला है। ये परिवारबादी पार्टियां अपने आप बिखर जाएगी। नरेंद मोदी के बारे में का जाता है कि वो बेहर चोकाने वाले फैसले करते हैं। जबकि नरेंद मोदी कहते हैं कि देश चिन फैसलों पर चोकता है उसके संकेत वो काफी पहले से देना शुरू कर देते हैं। इसलिए अगर मोदी कहते हैं कि अगले छे महीने में राजनितिक भूचाल आने वाला है तो इससे हलके में नहीं लेना चाहिए। वो भी तब जब एक्जिट पोल के अख़़े मोदी के पक्ष में हों। विरो रिपोर्ट न्यूज एठी। देने लगा था। हैसा हम क्यों कह रहें देखेए रिपोर्ट। 80 सीटें, साथ चरण और प्रदेश में लोकसवा के चुनावी रण में एक से बढ़कर एक सियासी दिगज। मुकाबला जोरगार तो मैदान में हलचल भी उतनी ही ज्यादा थी। नेताओं ने बाजी मारने के लिए पूरी ताक ज्योंग दी। शब्द बेदिबान जम कर बरसे। प्रचंड तपिश और गर्म थपेड़ों के बीच साथ चरणों को भीदता हुआ चुनावी रथ अपने गंतव्वे तक पहुँच गया। इस बार के चुनावी महापर्व में कई मुद्दे छाई रहे। हर चरण के साथ चुनावी गियर बदलता रहा और पच्चिम उत्रप्रदेश्टे चले बयानों के तीर उर्वांचल तक पहुँचते पहुँचते चक्रवात में बदल गए। यूपी की कानून व्यवस्ता का सवाल शिमला वाली फीलिंग देने लगा। माबाप मजबूर होकर बेटियों का स्कूल कॉलेच छुड़वा देते थे, व्यापारी इसी खौप में जीते थे, अब कौन गुंडा फिरोती मांग ले, कब किसका प्लॉड कब जा हो जाए, कब किसका खेच चला जाए, सरकार की जमिन तक पर माफियाओं ने महल खड़े कर दिये थे, लेकिन जब से योगी जी आए हैं, माहोल ही बदल गया, मौसम भी बदल गया, हमारे योगी जी तो अच्छे अच्छों की गर्मी उतारने में एक्स्पर्ट है, बाई, गर्मी कम होना अधिक होना, यह तो परमात्मा के हाँ में है, लेकिन इतना मैं जानता हूँ, बदमासों को गर्मी के दिन भी, गर्मी के दिन में भी, सिमला की ठंड का इहसास कराने का काम, उत्तरपदीश के की हाथ में पहली बार किसी ने किया है, तो योगी जी ने चरण दर चरण सियासी दलों में बैचे नी बढ़ती गई, हर चरण में एंडिये के तरकष से नयातीर निकलता चला गया, दोहसार चौबीस की लडाई औरंग जेब तक चली आई, और उधर अखिलेश यादव सियासत में समाजवादी पार्टी ने मेनपुरी में राष्टनायक मानअ-परताप की प्रतिमा को पवित्र करने का प्रियास किया, इत अख़़ और औरंग जेब की उलादों को बताया जाना चाहिए, यह नया भारत है, इस नये भारत में राष्टनायकों स्विकार नहीं करता है यहाँ डबल इंजन का इस बार धुआ निकलता हुआ नजर आ रहा है और अगर धुआ थोड़ा बहुत बचा भी होगा तो यह क्यूट होगे लोग मिलकर के दोनों इंजनों का धुआ निकाल देंगे उनके घिसे पिडे डायलोगों को सुनना नहीं चाते हैं जिनोंने बहुत कुछ सुनाया और कहा कि अच्छे दिन आएंगे मनारस वालों जानते होंगे कि उनके अच्छे दिन तो नहीं आए पिएम मोदी, ग्रह मंत्री अमित्शा, मुखे मंत्री योगी आदित्यनात, S.P. अदिक्ष अखिलेश यादव और राहूल गांदी के बयानों के तीर से रणक्षेत्र का पारा चड़ता रहा इसके साथ ही एक बात को तैथी कि सियासत के केंद्र में सिर्फ मोदी ही चुनावी मुद्दा रहे पक्ष हो या विपक्ष सभी की जुबां पर ये नाम चाया रहा समझ लीजिए आज जितनी बेहमेंगाई है जितनी बेरोजगारी है उसकी वज़े है क्योंकि गलत नीतियां चल रही है देश में क्योंकि ऐसी राजनीती हावी हो गई है पूरे देश में जिसके नेता समझ रहे है कि धर्म के आधार पर आपसे वोट ले लेंगे हर पात साल हिंदू मुसलिम हिंदू मुसलिम करके हर चुनाव में जीत हासिल कर लेंगे सत्ता ले लेंगे उसके बाद काम करने की कोई जरूरत नहीं है यही उनकी विचार धारा है यूपी में सातों चरंड में हुए चुनावों में मुद्दों के साथ ही बयानों से उपजी गर्माहट में समीकरन पिखलते दिखे अब इंतसार है चार जून के नतीजों का जो बची तस्वीर भी साफ कर देंगे न्यूजेटिन के लिए बिरो रिपॉर्ड